नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से KV GuruJi पर। मैं हूं केबी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गुलाम वंश के बारे में। पिछले वीडियो में हम लोगों ने मध्यकालीन भारत के इतिहास को प्रारंभ किया था और हम लोगों ने हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद में जो पांच शताब्दी तक भारत का समय रहा था उसके बारे में जाना, किस प्रकार से मुस्लिम इन्वेजन हुए थे भारत में उनके बारे में जाना। तो आज के इस वीडियो में हम लोग फोकस करेंगे गुलाम वंश पे और गुलाम वंश के अंतर्गत हम लोग बात करेंगे इसके जो महत्वपूर्ण राजा थे उन सभी राजाओं के बारे में और इस टॉपिक से जुड़े हुए जितने भी प्रश्न अभी तक के परीक्षाओं में पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को भी हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद में आपको पता चलेगा कि दुनिया में जो सबसे बड़ा प्रेम होता है वह सत्ता का प्रेम होता है और यह प्रेम एक बार जब किसी को हो जाता है तो वह अपने सगे संबंधियों, अपने रिश्तेदारों को, अपने भाई बहन, अपने माता पिता किसी को नहीं पहचानता है। कैसे, यह हम लोग वीडियो में आगे जानेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक जरूर करिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए हम लोग वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मैप के जरिए थोड़ा सा समझते हैं कि 711 ईस्वी में भारत में कौन-कौन से राजवंश राज कर रहे थे। तो यहाँ पर आपके सामने 711 ईस्वी का भारत का मैप है। यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि ये हमारा सिंध रीजन है जहाँ पर मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण किया था। उसके अलावा राजपूत वंश के गुर्जर प्रतिहार गुजरात में और चालुक्य वंश, ये सारे वंश यहाँ पर राज कर रहे थे। फिर हम लोग आगे बात करते हैं दिल्ली सल्तनत की। दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होती है 1206 ईस्वी से। दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होती है 1206 ईस्वी में और इसके अंतर्गत हम लोग पांच राजवंशों के बारे में पढ़ेंगे। वह राजवंश कौन-कौन से हैं, आइए एक बार उन पर हम लोग नजर डाल लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे गुलाम वंश, जिसे हम लोग मामलूक वंश भी कहते हैं या जिसे हम लोग Slave dynasty भी कहते हैं। इसका शासनकाल रहा था 1206 से 1290 ईस्वी तक। गुलाम वंश के बाद हमारा आता है खिलजी वंश, जिसका शासनकाल था 1290 से 1320 तक। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे तुगलक वंश का, जिसका शासनकाल था 1320 से 1414 तक। आगे फिर हम बात करेंगे सैयद वंश का, जिसका शासनकाल था 1414 से 1451 तक। और लास्ट में हम लोग दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत बात करेंगे इसके आखिरी वंश के बारे में, जिसका नाम था लोदी वंश। और लोदी वंश के आखिरी शासक इब्राहिम लोदी की मृत्यु करने के बाद में बाबर के द्वारा मुगल साम्राज्य की स्थापना की गई थी।
तो इन सारे टॉपिक को हम लोग पांच अलग-अलग वीडियो में देखेंगे और इससे जुड़े हुए जितने भी प्रश्न हैं उन प्रश्नों को भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आपके पास वीडियो में और अच्छा इम्प्रूवमेंट करने का कोई सुझाव है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में उसे बता सकते हैं। तो चलिए अब हम दिल्ली सल्तनत के जितने भी सुल्तान हुए हैं सबसे पहले उन सुल्तानों के बारे में जान लेते हैं और एक बार मैप के जरिए पहले देख लेते हैं। तो जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था कि जो हमारे देश में मुस्लिम इन्वेजन हुए थे, मुस्लिम आक्रमणकारी आए थे, उनमें सबसे लास्ट में था मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी भारत के बहुत बड़े साम्राज्य को जीतने के बाद में वापस लौट गया था और उसने अपने गुलामों को सत्ता ट्रांसफर कर दी थी। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि ये पूरा गोरी का सल्तनत है और यहाँ से शुरुआत होती है दिल्ली सल्तनत की। तो गुलाम वंश के जितने भी शासक हैं उन शासकों पर अगर हम नज़र डालें तो सबसे पहला शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गोरी का एक गुलाम था और जब बहुत सारे क्षेत्रों को जीता था मोहम्मद गोरी ने भारत के, तो उन क्षेत्रों में कुतुबुद्दीन ऐबक को नियुक्त किया गया था। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में इसका जो दामाद था Iltutamish, वह दिल्ली का शासक बनता है। Iltutamish के बाद में उनकी जो बेटी थी जिनका नाम था Rajia Sultan, Rajia Sultan दिल्ली की शासिका बनती हैं और फाइनली Rajia Sultan के बाद में गयासुद्दीन Balvan यहाँ का शासक बनता है। हालांकि बीच में Iltutamish का जो बेटा था जिसका नाम है नासिरुद्दीन महमूद, जिसका नाम था नासिरुद्दीन महमूद, वह भी 20 वर्षों तक शासन करता है, लेकिन उस दौरान जो पूरा शासन होता है वह गयासुद्दीन Balvan के हाथों में होता है। किसके हाथों में होता है? गयासुद्दीन Balvan के हाथों में होता है। तो इसीलिए हम लोग नासिरुद्दीन महमूद के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। मुख्य रूप से हमारा फोकस होगा Iltutamish पर और गयासुद्दीन Balvan पर। तो चलिए अब हम एक एक करके इन सारे राजाओं के बारे में जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। इसने दिल्ली सल्तनत की शुरुआत की थी, यानी कि दिल्ली सल्तनत की जो स्थापना थी वह कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा की गई थी, लेकिन यह महज चार वर्षों तक शासन कर पाया था, 1206 से 1210 तक। तो मोहम्मद गोरी का एक दास था, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। उसके अलावा यह तुर्की राज्य का संस्थापक था और यह दिल्ली का प्रथम तुर्क शासक था। यह भी ध्यान रखिएगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा जो पहली राजधानी बनाई गई थी वह वर्तमान पाकिस्तान में स्थित लाहौर थी। दिल्ली को इसने अपनी राजधानी नहीं बनाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श भी कहा जाता था, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि उस समय जो लोग थे उनको यह बड़ी मात्रा में दान देता था। इसके अलावा कुतुबुद्दीन ऐबक ने कभी सुल्तान की पदवी ग्रहण नहीं की और यह स्वयं को सिपह सालार कहता था, स्वयं को सिपह सालार के नाम से संबोधित करता था।
अगर हम बात करें कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में तो इनके एक गुरु थे जिनका नाम था कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। इनके गुरु का नाम था कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी और इन्हीं के याद में इन्होंने कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य प्रारंभ किया था। कुतुब मीनार के निर्माण का कार्य इन्होंने अपने गुरु की याद में किया था, ना कि स्वयं के लिए किया था। तो यह आप लोग ध्यान रखिएगा। यहां पर आप देख सकते हैं कुतुब मीनार को। उसके अलावा अजमेर में इन्होंने अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण किया था और जो अढ़ाई दिन का झोपड़ा है वह एक मस्जिद है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इन्होंने शिव मंदिर के स्थान पर कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया था। तो ये सारी चीजें थी कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। फाइनली 1210 ईस्वी में ये भाई साहब खेलने लगे थे हार्स पोलो, जिसे हम लोग पोलो खेल भी कहते हैं या जिसे चौगान भी कहते हैं। और चौगान खेलने के दौरान 1210 ईस्वी में इनकी घोड़े से गिरकर मृत्यु हो जाती है। अब इनको आता नहीं था ठीक से, हो सकता है खेलना, इसीलिए ये घोड़े से गिर जाते हैं और इनकी हो जाती है मृत्यु। और कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के बाद में अगले जो शासक होते हैं उनका नाम है Iltutamish. Iltutamish भाई साहब 1210 से 1236 ईस्वी तक दिल्ली पर शासन करते हैं। 1210 से 1236 तक ये शासन करते हैं और इसीलिए इन्हें दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है। Iltutamish को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है और फाइनली इन्होंने जाकर के सुल्तान की उपाधि भी ली थी। इन्होंने जाकर के सुल्तान की उपाधि भी ली थी। इनके द्वारा कुछ सिक्के भी चलवाए गए थे, जैसे इन्होंने चांदी का टंका चलवाया था और तांबे का जीतल चलवाया था। कुतुब मीनार जिसका निर्माण कार्य प्रारंभ किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, उसको पूरा करवाया था Iltutamish ने। परीक्षाओं में आपसे पूछा जा सकता है कुतुब मीनार के बारे में, तो इसमें ऊपर के जो दो मंजिल हैं उसका निर्माण हुआ था तुगलक वंश में, तो वो हम लोग आगे देखेंगे। Iltutamish के द्वारा चार प्रकार के कर भी लगाए गए थे। वह चारों कर कौन कौन से हैं? पहला तो हमारा था जजिया। जजिया एक धार्मिक कर था और यह गैर मुस्लिम लोगों से लिया जाता था। अगला कर था जकात। जकात जो कर था यह मुसलमानों से लिया जाता था। किनके लिए? गरीब मुसलमानों के लिए, यानी कि अमीर से लेकर के गरीबों की भलाई के लिए या गरीबों के लिए जो प्रोग्राम होते थे उनके लिए यह लिया जाता था अमीर मुसलमानों से। उसके बाद में तीसरा था खम्स। खम्स मुख्य रूप से जो राजा के द्वारा आक्रमण किए जाते थे और उन आक्रमण के दौरान जो माल लूटा जाता था उसे हम लोग कहते हैं खम्स। तो यह जो लूट का माल होता था इसमें से 80% सिपाहियों को दे दिया जाता था और 20% ये राजा लेता था। चौथा जो कर था उसका नाम था खिराज और यह एक प्रकार का भू राजस्व कर था जो कि गैर मुस्लिमों से वसूला जाता था। अब यहाँ पर हम बात करते हैं एक महत्वपूर्ण शासक जिसका नाम है चंगेज खां, जिसे हम लोग तेमुजिन भी कहते हैं। तेमुजिन मंगोलिया का एक शासक था और इसने 13वीं शताब्दी में पूरे एशियन रीजन में आतंक मचा के रखा था। बहुत सारे लोगों की इसने हत्या की। चंगेज खां के बारे में एक वीडियो में हम लोग सेपरेट जानेंगे कि किस प्रकार से चंगेज खां ने आक्रमण किया था और उसके बारे में सारी चीज़ें हम समझेंगे। लेकिन यहाँ पर हम थोड़ा सा जानते हैं चंगेज खां के बारे में। चंगेज खां जो कि एक मंगोल का आक्रमणकारी था, इसने जो तिब्बत के राजा थे जिनका नाम था जलालुद्दीन मांगबर्नी, तो यह जलालुद्दीन मांगबर्नी का पीछा करते हुए सिंधु नदी तक पहुंच गया था और सिंधु नदी के बाद में शुरू हो जाता था Iltutamish का क्षेत्र। तो मांगबर्नी भाई साहब पहुंचे Iltutamish के पास और इन्होंने कहा कि भैया ऐसा है, बचा लीजिए हमें। लेकिन Iltutamish, जिसे चंगेज खां की शक्ति का पूरी तरीके से अंदाजा था, इसने मांगबर्नी को शरण नहीं दी और मांगबर्नी को इन्होंने यहाँ से वापस कर दिया, क्योंकि Iltutamish को पता था कि अगर मांगबर्नी को इन्होंने अपने यहाँ पर शरण दी तो इसका अर्थ यही होता है कि चंगेज खां को अपने यहाँ बुलाना, यानी कि आ बैल मुझे मार वाली कहावत जो है उसको सही सिद्ध करना। तो इसीलिए इन्होंने मांगबर्नी को वापस कर दिया था। एक महत्वपूर्ण काम जो किया गया था Iltutamish के द्वारा वह था तुर्क ए चहलगामी, जिसे हम लोग चालीसा दल भी कहते हैं, इसका गठन किया गया था। अब ये जो चालीसा दल होता है इसमें मुख्य रूप से जो सेना होती थी उसके 40 जो सबसे शक्तिशाली लोग होते थे उनको इस दल में शामिल किया गया था। और एक बात ध्यान रखिएगा कि Iltutamish के द्वारा अपनी बेटी Rajia Sultan को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया गया था। 1236 में इनकी मृत्यु होती है, लेकिन उसके बाद में रुकुनुद्दीन जो कि इनका बेटा होता है वह सुल्तान बन जाता है। हालांकि इन्होंने अपनी बेटी को कहा सुल्तान के लिए, उत्तराधिकारी के लिए नॉमिनेट किया होता है, लेकिन रुकुनुद्दीन सुल्तान बन जाता है। बाद में रजिया के द्वारा अपने भाई की हत्या करवा दी जाती है और रजिया यहाँ की सुल्तान बन जाती हैं। रजिया के बारे में ध्यान रखिएगा कि यह Iltutamish की पुत्री थी। अब आता है रजिया का शासनकाल। Rajia Sultan जिन्होंने 1236 से 1240 तक शासन किया और यह दिल्ली की प्रथम महिला शासिका थी। Rajia Sultan के बारे में कहा जाता है कि अगर वह एक महिला ना होती तो उनका नाम भी एक बड़े शासकों में लिया जाता।
हालांकि Rajia Sultan अमीरों के समर्थन से सुल्तान तो बन गई थी, लेकिन जो तुर्क ए चहलगामी था, जिसे हम लोग चालीसा दल कहते हैं, चालीसा दल ने कभी भी रजिया को अपना समर्थन नहीं दिया था। इसके अलावा एक शाही अस्तबल का प्रधान था जिसे हम लोग याकूत कहते हैं, याकूत के साथ इनका प्रेम संबंध भी था। उसी समय भटिंडा का एक राज्यपाल था जिसका नाम था अल्तुनिया। अल्तुनिया के द्वारा विद्रोह कर दिया जाता है और इस विद्रोह को दबाने के लिए Rajia Sultan के द्वारा प्रयास किया जाता है। बाद में जो अल्तुनिया होता है वह आक्रमण कर देता है दिल्ली पर, और दिल्ली में आक्रमण के दौरान यहाँ पर रजिया की हार होती है। याकूत जो कि शाही अस्तबल का प्रधान होता है उसकी मृत्यु कर दी, उसकी हत्या कर दी जाती है किसके द्वारा? अल्तुनिया के द्वारा। और अल्तुनिया Rajia Sultan को पकड़ करके जेल में बंद कर देता है। लेकिन Rajia Sultan यहाँ पर अपनी महिला होने का फायदा उठाती हैं और ये अल्तुनिया के साथ शादी कर लेती हैं। बाद में दोनों शादी करने के बाद में दिल्ली पर आक्रमण करते हैं, लेकिन यहाँ पर भी इनका हार हो जाती है। और उसके बाद में 1240 में हरियाणा में कैथल में कुछ डकैतों के द्वारा Rajia Sultan की हत्या कर दी जाती है। और यहाँ पर फिर बहराम और मसूद ये लोग कुछ समय तक दिल्ली पर शासन करते हैं, करीब छः सालों तक। और फाइनली 1246 में नासिरुद्दीन महमूद जो कि बेटा था Iltutamish का, यह सत्ता की प्राप्ति करता है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि ये जो नासिरुद्दीन महमूद था, इसके समय में चालीसा दल का एक सैनिक था जिसका नाम था Balvan. तो मुख्य रूप से जो Balvan था इसने शक्ति को अपने पास केंद्रित कर लिया था। इसने क्या किया कि इसने अपनी बेटी का विवाह करवा दिया महमूद से, महमूद से विवाह करवा दिया और उसके बाद में धीरे धीरे इसने सत्ता को अपनी तरफ खींचना प्रारंभ कर। तो अब चलिए हम बात करते हैं Balvan के बारे में। Balvan के बारे में अगर हम बात करें तो यह इलवारी वंश का शासक था। Iltutamish का यह एक गुलाम था और तुल के चहलगामी का सदस्य था, यानी कि जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि यह चालीसा दल का एक सदस्य था। इसे इस बात का अंदाजा था कि अगर पूरी तरीके से दिल्ली सल्तनत पर शासन करना है तो सबसे पहले यह जो चालीसा दल है इसको समाप्त करना होगा, इसीलिए इसने इस चालीसा दल को समाप्त कर दिया। इसने सिजदा और पैबोस की पद्धति की शुरुआत की। अगली स्लाइड में भी हम जानेंगे कि सिजदा और पैबोस क्या होता है। इसके द्वारा कुछ विभाग भी स्थापित किए गए, जैसे दीवाने अर्ज जो कि एक सैन्य विभाग था और दिल्ली में पहली बार इसे स्थापित किया गया था। उसके अलावा दीवान बरीद भी इसके द्वारा स्थापित किया गया था जो कि एक जासूसी विभाग था।
इसके द्वारा किला ए खोरी शहर और किला ए खोरी किले का निर्माण भी करवाया गया था। बारह सौ सतासी में इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में इसका एक पोता होता है जिसका नाम था कैकुबाद, वह दिल्ली पर शासन करता है चार सालों तक, लेकिन जलालुद्दीन के द्वारा इसकी हत्या कर दी जाती है और फाइनली यहाँ पर स्थापना होती है खिलजी वंश की। तो इस तरह से आपने देखा कि किस प्रकार से गुलाम वंश जो कि बारह सौ छह में प्रारंभ हुआ था वह बारह सौ नब्बे में जाके समाप्त हो जाता है। तो खिलजी वंश के बारे में हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अब हम लोग देख लेते हैं कि जब बारह सौ नब्बे का समय था तो उस समय की क्या स्थिति थी भारत की, लेकिन उससे पहले हम आपको सिजदा और पैबोस के बारे में बता देना चाहते हैं। सिजदा का मतलब होता है कि जो सुल्तान होता है उसके सामने घुटने पर बैठ के सिर झुकाना, सुल्तान के सामने घुटने पर बैठ के सिर झुकाना, और यह मुख्य रूप से किया था Balvan ने इसलिए क्योंकि उसे अमीरों की शक्ति का अंदाजा था और वह अपने प्रभुत्व को स्थापित करने के लिए सिजदा नामक पद्धति की शुरुआत की थी। दूसरा था पैबोस। पैबोस के अंतर्गत व्यक्ति को सुल्तान के पैर को चूमना होता था। तो इस तरह से आपने देखा सिजदा और पैबोस क्या होते हैं। अब हम गुलाम वंश के समय भारत की स्थिति देखते हैं। ये आप जो पूरा रीजन यहाँ पर अब देख रहे हैं, इस पूरे रीजन पर अब दिल्ली सल्तनत है। यहाँ पर पूरे रीजन पर अब दिल्ली सल्तनत है और यहाँ से गुलाम वंश समाप्त होता है। तो चलिए अब हम प्रश्नों को डिस्कस कर लेते हैं। पहला सवाल है कि गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो यह आपको पता होगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि मोहम्मद गोरी का एक दास था, वह गुलाम वंश का संस्थापक था। गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? यह तो आपको पता है, कुतुबुद्दीन ऐबक। अगला सवाल है कि दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता था? तो मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया था कि कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता था क्योंकि यह बड़ी मात्रा में दान देता था। अगला प्रश्न है कि अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो अढ़ाई दिन के झोपड़े के बारे में मैंने आपको बताया था कि इसका निर्माण Iltutamish के द्वारा किया गया था और यह एक मस्जिद है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि जो गयासुद्दीन तुगलक था उसने इसके निर्माण में कोई योगदान नहीं दिया था। अगर हम बात करें कुतुब मीनार के बारे में तो इसकी शुरुआत की गई थी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा, पूरा करवाया इसे Iltutamish ने और बाद में फिरोज शाह तुगलक ने इसमें दो मंजिल और ऐड करी थी।
अगला प्रश्न है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी, तो मैंने आपको यह भी बताया था कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसने दिल्ली को अपनी राजधानी के रूप में स्थापित किया था? तो Iltutamish ने दिल्ली को अपनी राजधानी के रूप में स्थापित किया था। जब यह राजा बना तो इसने सबसे पहला काम यही किया कि जो राजधानी लाहौर में थी उसको वहां से स्थानांतरित करके इसने दिल्ली में स्थापित किया। दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित की? तो यह कौन था? Iltutamish था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी Iltutamish के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? तो Iltutamish के काल में दिल्ली यहाँ की राजधानी थी। सल्तनत में निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित की थी? तो यह भी Iltutamish हुआ। अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि एक ही प्रश्नों को कितने प्रकार से घुमा फिरा करके पूछा जाता है। अगला सवाल है कि गुलाम का गुलाम किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो मोहम्मद गोरी था उसका गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था Iltutamish, लेकिन Iltutamish से इसने अपनी बेटी की शादी कर दी थी, तो इसीलिए Iltutamish को गुलाम का गुलाम भी कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत की प्रथम मुस्लिम शासिका थी? तो प्रथम मुस्लिम शासिका Rajia Sultan थी। अगला प्रश्न है कि मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर किसके काल में आया था? तो मैंने आपको बताया कि यह जलालुद्दीन मांगबरनी का पीछा करते हुए, जो कि ख्वारिज्म डायनेस्टी का एक शासक था, उसका पीछा करते हुए मंगोल आक्रमणकारी Iltutamish के समय में आया था। अगला प्रश्न है कि चंगेज खां का मूल नाम क्या था? तो मैंने आपको बताया था कि चंगेज खां का नाम तेमुचीन था। चंगेज खां के बारे में एक वीडियो में हम लोग अलग से डिस्कस करेंगे। अगला प्रश्न है कि Iltutamish ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया। किसको नियुक्त किया था? मलिक जानी को। मलिक जानी को इसने बिहार में अपना सूबेदार नियुक्त किया था। रजिया को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? मतलब सत्ता से हटाने में किसका हाथ था? तो इसमें था तुर्कों का हाथ। अगला प्रश्न है कि दिल्ली में किस सुल्तान के विषय में कहा जाता है कि उसने लौह और रक्त की नीति अपनाई थी? तो यह नीति अपनाई थी Balvan ने। Balvan स्वयं को कहता था कि वह जो ईश्वर हैं, यानी कि जो अल्लाह हैं, उनका एक प्रवर्तक है और राजा ईश्वर के बाद में धरती पर उन्हीं का रूप होता है।
अगला सवाल है कि अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद Balvan ने भव्य उपाधि धारण की थी, तो वह उपाधि थी जिल्ले इलाही। ध्यान रखिएगा कि Balvan को जिल्ले इलाही भी कहा जाता है। और वीडियो का आज का आखिरी सवाल है कि निम्नलिखित में से किसने भारत में प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नवरोज को आरंभ करवाया था? तो इसका आरंभ करवाया गया था Balvan के द्वारा। Balvan के द्वारा भारत में प्रसिद्ध जो फारसी त्यौहार था नवरोज, उसको शुरू करवाया गया था। तो इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। आपने वीडियो को अपना समय दिया, उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत।